गुड बॉर्निंग बच्चों आज अपन यूनिट से सेकंड टॉपिक लेंगे और वीडियो नंबर च्छे हैं उसमें अपन इससे पहले जो वीडियो देखा था उसमें पार्स्वे परवा है उसके जलमार्ग देख लिए जलमार्ग में तीन पढ़े थे सिंप्लास्ट एप दानिपत तीनों पढ़ लिए हैं उसके बाद में हमने पढ़ा रसारोहन रसारोहन के लिए हमने दो बाग किये थे हमने पहला था रसारोहन का मार्ग तो जायलम की वही काई होती हैं दूसरा जो हमने पढ़ा था रसारोहन की किरिया विदी के लिए तीन सिद्दान दिये ग गौडलेवस्की ने दिया था, दूसरा दिया था, जो स्टासबर्गर ने, और तीसरा जो हमने पढ़ा था, उसके लिए जो पॉइंट था, प्रासंदा, उसको जर जेसी वोस है, उसके दुआरा उसको दिया गया था, अब यहां पढ़ेंगे दूसरा, जो मूलदाफ है उसके बारे में, यहां पर भी कुशन पुटक की अधर सता है, मौलदाफ सिद्दान को नामान की चित्र की सायता से बताईए, तो यह डाइग्राम हो, उसको आप, यह जो गमले में लगा हुआ प्लांट था, उसको यहां से काट दिया, काट के उसकर यह लगाया गया है, उकरण, और उपर इसको मापने के लिए किसका यूज किया गया है, मैनोमेटर का उप्योग किया गया है, कभी किशन पूस लिया जाएं, कि जो मौलदाफ है, उसका मापन किसके द्वारा किया आता है, तो मैनोमेटर के द्वारा किया जाता है, तो यह प्रियोग है मौलदा जालन की वहिकाओं में पाया जाने वाला जो C और इसका मापन है वो किसके दुआरा किया जाता है मेनोमिटर के दुआरा किया जाता है तो देखो एक घमले में लगा हुआ प्लांट था उसमें जल डाल दिया गया और शुर्ट इसको काट कर उस पर ये उपकरन लगा दिया जाता है तो धनात्मक दाब उपर की तरफ लगेगा तो जल इस्तर बढ़ जाता है और इस कामापन किसे कर लिया जाता है मैनोमेटर से कर लिया जाता है और मैनोमेटर के द्वारा ये देखा गया है कि जो पात्मों की अंदर मूल दाब है वो केवल अधिक्तम कितना होता है 2ATM ही होता है कितना होता है 2ATM ये इस विदिक के द्वारा ये देखा गया कि पात्मों में जो मूल दाब है वो केवल कितना होता है 2ATM होता है जो केवल ज से भी मुच्चे जो होते हैं 100 मिटर तक होता है प्लांट उच्चे कास्ट के प्लांब होते हैं उनमें जल केशית यह का ऊईगा वहाँ पर उसमें मूल किस्न वहना चीए 20-daymen तो 20 Bul practitioners हितना देखा गया है केवल 2adm ही देखा गया है तो यह सिद्धान्त भी नहीं लागू होता है यह केवल छोटे प्लांट है उनमें ही लागू होता है और आप देखोगी जिम्नस्प्रम प्लांट होते है यह निम्नवर के प्लांट होते है आपको बताया था जिम्नस्प्रम एंजिस्प्रम तो जिम्नस्प्रम के जो अब बच गया अपना लास्ट टॉपिक है इस पार्ट में से के वर एक है वास्पोर सरजन सरसंजन तनाव सिद्धान्त जिसको अपन भोतिक बलवाद सिद्धान्त कहते हैं वो देख लेते हैं हाँ अगला आपने सिद्धान्त देखते हैं वो है भोतिक बलवाद सिद्धान्त तो इस सिद्धान्त के नुसार ये बताया गया कि ये जो किरिया होती है जो रसारोन की किरिया होती है या जल है वो नेचे से या गुर्तवाकरशन की विप्रीत से कहां तक पहुँचता है पत बोतिक बलों के कारण संपन होती है अभी इसका नाम क्या रख दिया बोतिक बलवाद सिद्दांत रख दिया कि बोतिक बलों के कारण होती है तो उसे बोतिक बलवाद सिद्दांत कहा गया इसके लिए जो सिद्दांत दिया गया वो किस ने दिया था डिक्सन और किस ने दिया कि चाव सिद्दान कभी पूछा जाए कि रसा रोहन किसे कहते है और इसके लिए सर्वमानने सिद्दान्त बताईए तो आपको केवल एक ही करना है और वो कौन सा करना है भोतिक बलवाद सिद्दान्त इसके बारे में करना है तो रसा रोहन जल के उपर चड़ने की किरिया होती है कुर्तवाक्स की विप्रीत पात्वों में उसे क्या बलते है रसा रोहन और डिक्सन और जोली ने कौन सिद्दान दिया सैसंजन्त तनाव या वासपूर सर्जन की चाव सिद्दान प्रस्तोते किया अब इसके अनुसार क लेकर पतियों तक जल है वो लगातार पाया जाता है बीच में इस पेस नहीं होता है तो जल लगातार होता है तो इसको क्या कहाता है अटूट इस्तम तो जल है वो मूल से लेकर पतियों तक जल का अटूट इस्तम रहता है जिसे क्या कहा जाता है जल इस्टेटिक तंतर माल इसको क्या कहा जाता है अटूर्ट इस्तंब और अटूर्ट इस्तंब की यानि जल यहाँ से उपर तक गया बीच में जल है बीच में रिक्तिस्तान नहीं है तो उसे क्या कहा गया जल इस्तेतिक तंतर कहते है फिर अब यह किरिया कप होती है कि जब कौन से किरिया होती है वास वासपोर सरजन चानते हो वासपोर सरजन पत्यों के द्वारा जल को वासपी रूप में बहार निकानना क्या कहलाता है वासपोर सरजन कहलाता है तो यहां जब वासपोर सरजन की किरिया होती है यानि कौन से किरिया होती है यहां पर जल की कमी होती है तो जल की कमी हो जाएगे चुसन समता बढ़ जाएगी और जल की हानी होती है चुसन समता बढ़ जाएगी तो पत्ती है वो जल को उपर के तरफ खीशता है और खीशता है तो उसे क्या कहा जाता है वासपोर सरजन की चाप कहते है क्या देखा आपने जब पत्तियों के द्वारा कौन सी किरिया होती है तो पत्तियों में जल की कमी होती है, जल की कमी होती है डेपीडी बढ़ जाएगी और जल को उपर की तरफ फीचा जाता है, इसे क्या कहते है वास पोर सजन की चाव कहते है फिर जल के अनों के मत दे, माल लीजिये, मैं आप इसको इस परकार समझेए, ये पूरी पाय पर जायलम है, इसमें जल के अनों है, ये जल के अनों है आपस में अकर्शन बल के कारण चिपके रहते है या से संजन बल इनमें पाया जाता है तो जल के अनों होते है, एस्टो के अनों है, उन सब में आपस में कौन सा बल पाया जाता है, से संजन बल पाया जाता है, जिससे आपस में चिपके और फिर आसंजन बल किसमें होता है, जल के अनों और ये जो जायलम की जो वाहिका होती है, उसमें क्या होता है, आसंजन बल और सैसंजन और आसंजन बल्कि कारण जल है वो लगाता मूल से होते हुई कहां तक पहुंच जाता है पत्यों तक पहुंच जाता है तो इस प्रकार से जल का मूल से पत्यों तक पहुंचना क्या कलाता है रसा रूहन कलाता है और इस सिद्दान्त को क्या नाम दे दिया सैसंज नमबर 6 है उसके important question है वो complete हो चुकी है और उसमें आपको यहाँ पर जो topic में question दिया गया है वो है देखो हाँ तो यह इस chapter से question completed हो गया है अब आपको इस topic question का comment करना है कि पादप है उसके लिए सर्व मानने सिद्धान्त है वो किस विज्ञानिक ने दिया था ठीक है यह आपने करें सकते हैं वास पोर संजन से संजन तनाव सिद्धान्त किस विज्ञानिक ने दिया और आपका जो पढ़ाए गया है complete उसका टेस्ट होगा गुरुवार्पुत अच्छे तरह तैयारी करें थैंक यू